अतद्वात्रिम्ष सर्गहा ततश्चाखां तरेलीनं दृष्ट्वाः चलितमानसा वेश्टितार जुनवस्त्रम्तं विद्युत्संगात पिंगलं साथ दर्शकपिम्तत्र प्रश्वितं प्रियवादिनं फुल्लाशो कोत्कराभासं तप्तचामीकरेक्षणं मैथिली चिंतयामास विस्मयं परमंगता अहो भीममिदं रूपं वानरस्य दुरासदं दुर्निरीक्षमिती ज्ञात्वा पुनरेवम मोहसा बिललाप ब्रशं सीता करुणं भयमोहिता रामरामेति दुहकार्ता लक्ष्मनेति जभामिनी रुरोद बहुधासीता मंदं मंदस्वरासती सातम द्रिष्ट्वा हरिष्रेष्ठं बिनीत वदुपस्थितं मैथिली चिंतया मासय स्वप्नोयमिति भामिनी साविक्षमाना प्रतु भुग्न वग्त्रं शाखामर गेंद्रस्य तोक्तकारं ददरिषपिंगाधि पतेरमात्यं वातात्मजं बुद्धिमतां वरिष्ठं सातं समीक्ष्य वभृषं विसंग्ञां गता सुकल्पेव बभुवसीतां चिरेन संग्ञां प्रतिलभ्य भूयों विचिंतया मास विशालनेत्रां स्वप्ने मयायं विक्रतोद्य द्रिष्टं शाखा मुर्गाहा शास्त्रगनेर निशिध्धं स्वस्त्यस्तु रामायस लक्ष्मनायं तथा पितुर्मे जनकस्यराज्याहं स्वप्नो पिनायं नहिमेस्ति निद्रां शोके न दुखे न चपीडितायाहं सुखम्हिमेन आस्तियतो स्मिहीनाम तेनेंदु पुर्ण प्रतिमाननेन रामेति रामेति तदैव बुध्याम विचिंत्य वाचा अभुवती तमेव तस्यानुरूपाम् चकताम् तमर्थाम् एवं प्रपश्यामित ताशनोमी अहम्हितस्याद्यमनोभवेनें, संपीडितात अध्यत सर्वभावां, विचिंतयंती सततं तमेवें, तथैवापश्यामियत्आश्रणोमी, मनोरतस्यादितिचिंतयामी, तथापिबुध्याच वितरकयामी, किमकारनम्तस्यहिनास्ति रूपं, सुव्यक्तरूपस्चवधत नमोस्तु वाचस्पत ये सवज्रिने स्वयंभुवे चैवहुताशनायच अनेन चोक्तम यदिदम्मा माग्रतु वनौकसात अच्चत थास्तु नन्यसा इति श्रीमत्रामायने सुंद्रकांडे द्वात्रिम्ष सर्गह